नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, भारत खरीद सकता है अमेरिका के बोइंग कंपनी का बना हुआ F fifteen E X fighter jet और भारत 114 की संख्या में M M R C A two के तहत ही इन जेटों को खरीद सकता है। और आखिर भारत राफेल को छोड़कर अमेरिका से इस F fifteen E X fighter jet को क्यों खरीदेगा, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो चैनल पर नए हैं वो जल्दी से जाकर नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे टच करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दरअसल दोस्तों, आप सभी लोगों को पता होगा कि हमारे रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री इस समय अमेरिका के दौरे पर गए हुए हैं और अमेरिका एक कोशिश कर रहा है कि भारत रूस से तेल ना खरीदे, क्योंकि अमेरिका ने जो रूस पर सैंक्शंस लगाए हैं उन सैंक्शन का भारत भी पालन करे। लेकिन भारत अमेरिका के दबाव में ना आकर भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कड़ा रुख अपनाते हुए अमेरिका से कह दिया है कि जितना तेल भारत महीने भर में नहीं मंगाता उतना तेल यूरोपियन देश आधे दिन में रसिया से खरीद लेते हैं। और यहीं से कयास ये भी लगाए जा रहे हैं कि भारत अमेरिका और रूस दोनों को बैलेंस रखने के लिए अब अमेरिकी F fifteen E X fighter jet खरीद सकता है। और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अभी हाल ही में भारतीय वायुसेना के एयर चीफ ने एक बयान दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि भारतीय वायुसेना छह तरह के अलग-अलग फाइटर जेटों का इस्तेमाल करती है, जैसे कि Sukhoi thirty M K I, Mirage, Rafale, Jaguar, Tejas और मिग सीरीज के फाइटर जेट का इस्तेमाल भारतीय वायुसेना करती है। और अलग-अलग कंपनीज के फाइटर जेटों को मेंटेन करना भी अपने आप में एक बड़ी बात होती है। लेकिन इससे एक फायदा भी होता है कि मान लो हमारे रूस के साथ संबंध खराब हो गए या अभी की सिचुएशन देख लो, अमेरिका ने रूस के ऊपर प्रतिबंध लगा रखा है और ऐसे समय में फाइटर जेट में लगने वाले स्पेयर पार्ट की शॉर्टेज हो जाती है या फिर अमेरिकी प्रतिबंधों की वजह से भी भारत रूस से स्पेयर पार्ट नहीं खरीद सकता है। वहीं बी आर चौधरी ने अपने इस बयान में कहा कि भारतीय एयरफोर्स सातवीं तरह का विमान शामिल करेगा। अब जाहिर सी बात है, इस सातवें तरह के विमान में राफेल तो होगा नहीं, क्योंकि राफेल तो हमारे पास पहले से ही मौजूद है। इससे यह भी साफ हो गया है कि भारत इस M M R C A two deal में फ्रांस से राफेल नहीं खरीदेगा। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि राफेल तो बहुत ही अच्छा फाइटर जेट है और अगर भारत 114 और राफेल खरीद लेगा तो वो हमें काफी सस्ते रेट पर भी मिलेंगे, साथ ही उन्हें मेंटेन करने में ज्यादा पैसा भी नहीं खर्च होगा। तो इसके पीछे एक बड़ा कारण है। अब आप लोग कहेंगे वो क्या? दरअसल दोस्तों, भारत के F fifteen E X fighter jet खरीदने के तीन बड़े कारण हो सकते हैं, जिसमें से पहला कारण यह है कि भारत रूस से भी फाइटर जेट खरीद चुका है और भारत ब्रिटेन से भी जगुआर फाइटर जेट खरीद चुका है और फ्रांस से भी भारत फाइटर जेट खरीद चुका है। अब ऐसे में सिर्फ एक ही देश ऐसा बचता है जिससे भारत ने अभी तक कोई फाइटर जेट नहीं खरीदा है और वो देश है अमेरिका। एक तो ये बड़ा कारण हो गया। वही दूसरा कारण ये है कि भारत रूस यूक्रेन के युद्ध में अमेरिका का सहयोग नहीं कर सका, इसलिए अमेरिका और भारत के तालमेल अच्छे रहें, क्योंकि भारत और चीन विवाद कभी भी बढ़ेगा तब अगर हम अमेरिका से मदद मांगने जाएंगे तो अमेरिका भी भारत की मदद के लिए राजी नहीं होगा। एक तो ये कारण हो सकता है। वहीं तीसरा कारण ये भी हो सकता है कि हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान में अब सरकार बदल गई है और पहले जो सरकार थी यानी कि इमरान खान की सरकार, वो प्रो चाइना थी, लेकिन पाकिस्तान में इस समय जो सरकार आई है वो अमेरिका की तरफ ज्यादा झुकाव रखेगी। ऐसे में अमेरिका कहीं पाकिस्तान को उन्नत हथियार देना ना स्टार्ट कर दे, एक ये भी बड़ा कारण हो सकता है। अब आप लोगों में से कुछ लोग यह सोच रहे होंगे कि अमेरिका से ही क्यों, भारत स्वीडन का साब ग्रिपेन भी तो खरीद सकता है, क्योंकि एयर चीफ ने ये तो कहा नहीं कि हम अमेरिका से ही फाइटर जेट खरीदने जा रहे हैं। तो आपको मैं बता दूं कि यह बयान ऐसे समय में आया है जब रूस यूक्रेन युद्ध चल रहा है और भारत के रक्षा मंत्री इस समय अमेरिका की बोइंग कंपनी का दौरा भी कर चुके हैं और साब ग्रिपेन को भारत खरीदेगा नहीं, क्योंकि साब ग्रिपेन तेजस की कैटेगरी का एक सिंगल इंजन फाइटर जेट है, इसलिए ज्यादातर चांस यही है कि भारत अमेरिका से multi role F fifteen E X fighter jet खरीदेगा। अब आप लोगों का क्या कहना है एयर चीफ के इस बयान पर, और क्या F fifteen E X fighter jet Bharat को लेना चाहिए या फिर नहीं, कमेंट में बताएं और वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।